हेलो दोस्तों, आज हम करेंगे BPCS-188 सामाजिक मनोविज्ञान का अनुप्रयोग इकाई 2 अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान का परिचय। तो इसके अंदर दोस्तों हम करते हैं अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान का अन्य समाज विद्वानों के साथ संबंध। तो यहाँ पर हम इसको देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर लिखा गया है अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान का अन्य समाज विज्ञानों के साथ संबंध। सबसे पहले दोस्तों हम देख लेते हैं व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान का ऐसा विषय है जिसके अंदर क्या किया जाता है, समाज में चल रही समस्याओं का पता लगाया जाता है और उसका समाधान किया जाता है। आइए हम एक एक करके देख लेते हैं कि अनुप्रयुक्त समाज का किन किन समाज मनोविज्ञान के साथ संबंध है। यहाँ पर लिखा गया दोस्तों, अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान एवं मूल समाज मनोविज्ञान के साथ क्या संबंध है। <clears throat> समाज मनोविज्ञान एवं व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान अंतर संबंधित एक दूसरे के क्या दोस्तों पूरक है। मूल समाज मनोविज्ञान क्या करता है, मानव व्यवहार एवं उससे संबंधित समस्याओं को प्रभावित करने वाले कारकों का अध्ययन करने का प्रयास करता है। यानी कि जो मूल समा, समाज है दोस्तों, ये क्या करता है, मानव व्यवहार और उसके संबंधित समस्या को प्रभावित करने वाले कारकों का अध्ययन करता है। वही समाज मनोवैज्ञानिक सामाजिक घटनाओं की व्याख्या करने के लिए सिद्धांतों का विकास करता है, जबकि व्यवहारिक समाज मनोवैज्ञानिक इन सिद्धांतों का उपयोग करके व्यवहारिक समस्याओं का समाधान तलाशने के लिए करते हैं। यानी कि हमारे पास क्या दिया गया है दोस्तों, जो समाज मनोवैज्ञानिक है वो क्या करता है, नियम बनाता है, यानी कि किन किन नियमों से समाज के अंदर चल रही समस्याओं की खोज कर सकते हैं। और व्यवहारिक समाज क्या करता है, उन नियमों की पालना करते हुए उन समस्याओं का समाधान तलाशने की कोशिश करते हैं। आगे देखते हैं 2.2.2 में अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान एवं समाजशास्त्र में क्या संबंध है। अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान एवं समाजशास्त्र। व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान सामाजिक संदर्भ में मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों का अनुप्रयोग करता है। यह सामाजिक संदर्भ किसी भी व्यक्ति के व्यवहार के स्वरूप को समझने और उसमें परिवर्तित करने के लिए निहित है। तो यहाँ पर आगे लिखा गया है, जबकि समाजशास्त्र एक ऐसा विषय है जिसमें समाज के विकास, उत्पत्ति, प्रकृति का अध्ययन किया जाता है। समाजशास्त्र में क्या होता है दोस्तों, समाजशास्त्र में कि समाज के विकास किस तरह से हुआ, उसकी उत्पत्ति कहाँ हुई और उसकी प्रकृति कैसी है, इन चीजों का अध्ययन किया जाता है। और इसके अलावा समाज के अंदर चल रहे रीति रिवाज, प्रथाएं, संस्थाएं आदि समाज के विकास की अवस्थाओं का अध्ययन कौन करता है, समाजशास्त्र। और अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान क्या करता है, उनके अंदर चल रही समस्याओं का पता लगाता है। आगे नंबर 3 पर क्या किया गया दोस्तों, अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान एवं शारीरिक मनोविज्ञान, यानी कि अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान और शारीरिक मनोविज्ञान में क्या अंतर है। व्यवहारिक समाज, व्यवहारिक समाज को दोस्तों अनुप्रयुक्त समाज भी बोलते हैं। मनोविज्ञान एक ऐसा विज्ञान है जो मानव व्यवहार एवं उसके अनुभवों के साथ सार्थक परिवर्तन लाने में मदद करता है। मानव के शारीरिक एवं मनोवैज्ञानिक अनुभव उसके शारीरिक प्रक्रियाओं अर्थात तंत्रिका तंत्र से निकटता से जुड़े होते हैं। अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान शरीर प्रक्रिया से अंतर संबंधित है। मानव व्यवहार भौतिक सामाजिक वातावरण के प्रति शारीरिक प्रतिक्रिया करता है, यानी कि हमारा शरीर और वातावरण, हमारे आसपास का पर्यावरण क्या होता है दोस्तों, एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं। तो इसी तरह अनुप्रयुक्त समाज और शारीरिक मनोविज्ञान क्या होता है, शारीरिक विज्ञान मनोविज्ञान तो होगी दोस्तों हमारे शरीर का अध्ययन, और अनुप्रयुक्त समाज क्या होगा, हमारे शरीर के साथ साथ वातावरण का, हमारे आसपास की जो समस्या है उसका भी अध्ययन करना होता है। इस तरह क्या है, एक दूसरे के पूरक है। तो शारीरिक मनोविज्ञान सभी शारीरिक प्रक्रियाओं अर्थात शरीर के सभी अंगों के कार्य एवं प्रकृति का अध्ययन करने का प्रयास करता है। इसलिए अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान एवं शारीरिक मनोविज्ञान का मजबूत संबंध है। आगे दोस्तों अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान एवं मानवशास्त्र, तो इसमें अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान एवं मानवशास्त्र के बीच में क्या संबंध है। अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान व्यवहार को प्रवर्तित एवं प्रभावित करता है, जबकि मानवशास्त्र, मानवशास्त्र क्या करता है दोस्तों, मानवशास्त्र करता है समाज में जो संस्कृति है, प्रथाएं हैं, रीति रिवाज है, व्यक्ति विभिन्न समूहों में विभिन्न विभिन्न प्रथाओं के बीच भिन्नताओं का अध्ययन करता है। यानी कि समाज में हम देखते हैं एक समाज और दूसरे समाज की तुलना करें तो दोस्तों उनके अंदर रीति रिवाजों और प्रथाओं के संस्कृति के अंदर काफी भिन्नताएं देखने को मिलती है। उनका अध्ययन कौन करता है, सामाजिक मनोविज्ञान। मानव व्यवहार विभिन्न कारकों द्वारा प्रभावित होता है। अनुप्रयुक्त समाज मान, मनोविज्ञान मानव व्यवहार को प्रभावित करने वाले इन कारकों को समझने में बड़ा योगदान देता है। मानव शास्त्र के शोधकर्ताओं ने इस बात का अध्ययन करने का प्रयास किया है क्यों आदिवासी समुदाय से संबंधित व्यक्ति एक निश्चित व्यवहार करते हैं और इस तरह के परिणामों से व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान को बढ़ावा मिलता है। इसी प्रकार समाज मनोविज्ञान सिद्धांतों ने संस्कृति, रीति रिवाज, धार्मिक प्रथाओं को समझने में योगदान देते हैं। व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान एवं मानव शास्त्र के मध्य भी पारस्परिक संबंध है।
आगे दोस्तों, अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान एवं अर्थशास्त्र। तो अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान दोस्तों हमने पहले भी पढ़ चुके हैं, लेकिन इसमें अर्थशास्त्र के संबंध में क्या संबंध है वो पढ़ेंगे। अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान मानव के लिए मनोवैज्ञानिक कार्य योजना बनाता है, जो प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से अर्थशास्त्र में योगदान देते हैं, जबकि अर्थशास्त्र के अंदर आय, खर्च, आर्थिक संस्थान आदि कारक आते हैं। ये कारक मानव व्यवहार को भी प्रभावित करते हैं। अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान व्यक्ति की आय जैसे कारक का मानव व्यवहार पर विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन करते हैं। यानी कि अर्थशास्त्र में क्या होता है कि आय कितनी हमने कमाई की है, कितना हमने खर्च किया, कितना हमें बचाया है, इस बात पर अध्ययन करता है। और अनुप्रयुक्त समाज क्या करता है, जो हमारे आय के कारण या खर्च के कारण या बचत के कारण जो हमारे व्यवहार में परिवर्तन हुआ है उसका अध्ययन करता है। ये इन दोनों के बीच में क्या दोस्तों संबंध है। आगे देखते हैं अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान एवं राजनीतिक शास्त्र। अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान एवं राजनीतिक शास्त्र, ये अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान में क्या होता है दोस्तों कि अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान नेतृत्व एवं राजनीति कुछ निश्चित मनोवैज्ञानिक कारकों में प्रभाव का निरीक्षण करता है। यह इस बात को समझने में योगदान देता है कि कैसे कुछ कारक व्यक्ति की सफल राजनीति बनने में मदद करते हैं। यानी कि राजनीतिक शास्त्र दोस्तों एक ऐसा विषय है जिसके अंदर राजनीतिक संगठन, संगठनों, संस्थाओं तथा सरकारी प्रथाओं का अध्ययन करता है। राजनीतिक शास्त्र तो यही होता है। तो राजनीतिक शास्त्र में राजनीतिक व्यवस्था मानव व्यवहार पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन करती है। जैसे सरकारी योजनाएँ आती है वो क्या होती है, राजनीतिक शास्त्र होता है। लेकिन उस सरकारी योजनाओं के कारण हमारे समाज के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा, वो होता है अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान। ये चीजें है दोस्तों इसके अंदर। आगे है अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान एवं भूगोल। यानी कि दोस्तों हमारे समाज के ऊपर भूगोल का भी कुछ ना कुछ असर पड़ता है या भूगोल का और समाज का भी कुछ ना कुछ संबंध होगा। तो अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान व्यक्तियों के कुछ समाज के संबंधों को बढ़ाने में मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों का उपयोग करता है, जबकि भूगोल एक समाज विज्ञान है जो व्यक्ति के स्थानों एवं वातावरण के साथ संबंधों का अध्ययन करता है। इसलिए व्यक्तियों का उनके वातावरण से अच्छे संबंध बनने से पहले लोगों के बीच अच्छे संबंध बनाना आवश्यक है। इसलिए अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान भूगोल विषय से अंतर संबंध है। आगे दोस्तों अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान एवं भाषा विज्ञान, यानी कि अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान में भाषा विज्ञान का भी बहुत अधिक महत्व है। जैसे कि भाषा विकास के साथ साथ विभिन्न भाषाओं में विशेषज्ञ लोगों के बीच वार्तालाप को प्रभावित करता है। यानी कि हम हिंदी समाज के लोग हैं, किसी दूसरे समाज के लोग साथ बातें करें तो दोस्तों उसमें प्रभावित होती है। यानी कि हरियाणा की भाषा और दिल्ली की भाषा और यूपी की भाषा में दिन रात का अंतर होता है। तो भाषा भी क्या करती है? प्रभावित करती है हमारे समाज को समझने में। अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान बचपन की भाषा का विकास को प्रभावित करने वाले कारकों की व्याख्या करता है। यानी कि बचपन में तो हमारी भाषा कुछ भी हो सकती थी, लेकिन जैसे जैसे बड़े होते चले गए वैसे वैसे हमारी भाषा सभ्य होती चली गई। भाषा विज्ञान, भाषा एवं इसकी संरचना वैज्ञानिक अध्ययन करता है। कौन सा मनोवैज्ञानिक? यह भाषा रूप, भाषा अर्थ, भाषा के संदर्भ में भी विकास करता है। भाषा विज्ञान सीखने पर भाषा जानने में अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान की मदद करता है। तो आगे दोस्तों हम देखते हैं अनुप्रयुक्त समाज में मनोविज्ञान की भूमिका एवं कार्य। तो इसके अंदर देखते हैं दोस्तों क्या क्या पॉइंट दिया गया है। सबसे पहले देखेंगे दोस्तों इनकी भूमिका क्या क्या है। सभी में सिर्फ एक ही बात लिखी गई है दोस्तों कि समाज की समस्याओं का, समाज की समस्याओं का उजागर करना, पता लगाना। जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है, व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान का मुख्य केंद्र समाज में व्यक्तियों की समस्याओं का मनोवैज्ञानिक प्रविधियों द्वारा समाधान करता है। व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान सामाजिक संदर्भ में समाज मनोविज्ञान की विधियों द्वारा व्यक्ति की व्यवहारिक समस्याओं का समझने एवं निदान करने का प्रयास करता है। यानी कि इसमें भी कह दिया गया व्यक्ति की समस्याओं का मनोवैज्ञानिक प्रविधियों द्वारा समाधान करता है। इसमें भी कर दिया गया समाज मनोविज्ञान की विधियों द्वारा व्यक्ति की व्यवहारिक समस्याओं को समझने एवं उनका निदान करने, निदान यानी कि उसका इलाज करने या उसको सही करने का प्रयास करता है। व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान सामाजिक मुद्दों को समझने के लिए मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों का उपयोग करते हैं। यानी कि जो भी इन्होंने नियम बनाए हुए हैं मनोविज्ञान के अंदर, उनका उपयोग करते हैं। इसके साथ साथ ये अंतर्विषय दृष्टिकोण के साथ राजनीति शास्त्र, समाज एवं अर्थशास्त्र के परिप्रेक्ष्य को अपनाते हैं। व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान अप्रत्यक्ष एवं अंतर अप्रतिबंधित वातावरण में शोध करते हैं। यानी कि जो व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान है वो उस ऐसी जगह पर शोध करते हैं जहां उनको कोई बाध्य नहीं हो, कोई उनको समस्या देने वाला न हो। व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान मनोविज्ञान विधियों का निर्माण करने के लिए विभिन्न विषय जैसे न्यायशास्त्र, संचार, मीडिया, शिक्षा, वातावरण, उद्योग एवं स्वास्थ्य का अध्ययन करते हैं। यह शिक्षा संस्थानों, संगठनों एवं निगम के लिए शोध करते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, समस्या समाधान का दृष्टिकोण रखते हुए व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान मौजूदा सिद्धांतों में परिवर्तन करने का भी प्रयास करता है। यानी कि नियम भी दोस्तों समय के साथ साथ बदलने पड़ते हैं। व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान की कुछ उपरोक्त भूमिकाएँ हैं। निर्दिष्ट भूमिका के आधार पर कुछ अन्य कार्यों पर अलग भाग पर प्रकाश डाला गया है। तो आगे दोस्तों हम करेंगे इसके प्रकार्य, यानी कि कार्य किस प्रकार से करती है। सबसे पहले तो क्या करेगी दोस्तों, जो कुछ समाज में समस्या होगी उसका मूल्यांकन करेगी और उसके बाद क्या करेगी, योजना बनाएगी। यानी कि जैसे कि विदित है कि व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान सामाजिक को मनोवैज्ञानिक सामाजिक समस्याओं का समाधान करने के लिए योजना बनाता है। ऐसा करने के लिए वे सबसे पहले सामाजिक समस्याओं का मूल्यांकन करते हैं, यानी कि उसका निरीक्षण करते हैं, सबसे पहले कैसे हुई, क्यों हुई, लक्ष्यों का निर्धारण करते हैं एवं समस्याओं का समाधान की योजना बनाने के साथ साथ जागरूकता अभियान का आयोजन करते हैं। इन्हें मौजूदा संसाधनों का विश्लेषण करना होता है, सामाजिक, व्यवहारिक, मनोवैज्ञानिक लक्ष्यों का मूल्यांकन करते हैं, योजना बनाते हैं तथा निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए प्रयास करते हैं। आगे आता है दोस्तों कार्य के अंदर ही प्रशिक्षण सत्रों का आयोजन, यानी कि सामाजिक व्यवहार में जो भी समस्या आती है उनका सब समय समय पर प्रशिक्षण दिया जाता है और परामर्श तकनीकों का उपयोग किया जाता है ताकि जो व्यक्ति की समस्या है उसका समाधान किया जा सकती है। तो आगे तीन पे क्या कहता है, शोध करना। व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान सामाजिक मनोविज्ञान के मौजूदा सिद्धांतों का उपयोग करते हुए व्यवहार के पैटर्न एवं उनके सामाजिक अंतःक्रिया का अध्ययन करता है। इस बारे में अधिक से अधिक जानकारी हासिल होती है, जिससे व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान के कई क्षेत्र में शोध करते हैं, जैसे कि समूह का समाज मनोवैज्ञानिक स्वास्थ्य सीखना और व्यक्तित्व आदि। इस प्रकार का ये क्या करते हैं, शोध करते हैं। मनोवैज्ञानिक प्रविधियों का उपयोग करना। जब इनको ये पता चल जाता है दोस्तों कि समाज में क्या समस्या आई है, क्या कुछ है, किस चीज का निदान करना, तो उसके लिए वो क्या करते हैं, विभिन्न प्रकार की मनोवैज्ञानिक विधियों का प्रयोग करते हैं, यानी कि सिद्धांतों का प्रयोग करते हैं, जिससे क्या हो जाता है, व्यक्ति, समूह, समाज मौजूदा में व्यवहारिक पैटर्न में बदलाव आता है और उस समस्या का उपयोग किया जाता है किसके माध्यम से, मनोवैज्ञानिक प्रविधियों के माध्यम से। आगे है मनोवैज्ञानिक मूल्यांकन उपकरण एवं योजना बनाना। व्यवहारिक समाज मनोविज्ञान व्यक्तियों के द्वारा व्यवहार में बदलाव लाने एवं मनोवैज्ञानिक प्रविधियों को लागू करने के लिए मनोवैज्ञानिक मूल्यांकन के उपकरणों को लक्षित व्यक्तियों पर लागू होता है। वे सामाजिक समावेश को बढ़ाने एवं सभी समूहों का उत्थान करने के लिए योजना बनाते हैं। यानी कि मनोवैज्ञानिक मूल्यांकन, देखो दोस्तों, दो मूल्यांकन देखकर नहीं होता, मूल्यांकन के लिए कुछ उपकरणों की भी आवश्यकता होती है। फिर मूल्यांकन के जो उपकरण आ जाएँगे उसके लिए योजना बनाएँगे कि किस उपकरण का प्रयोग कब करना है, कब नहीं करना, ताकि किसी भी व्यक्ति, समूह, समाज का उत्थान कर सके। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ दोस्तों हमारी ये यूनिट कंप्लीट होती है। इसके साथ दोस्तों हम कुछ एक शब्दावली दी गई है, इनको हम पढ़ लेते हैं। अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान, यानी कि अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान क्या होता है दोस्तों? अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान मूल शोध को व्यवहारिक क्षेत्र में उपयोग करता है। व्यवहारिक क्षेत्र मतलब दोस्तों जो हम डेली जीवन में अपने आसपास के क्षेत्र को हम देखते हैं, उसका प्रयोग करते हैं। सभी तरह के शोध से प्राप्त परिणाम एक दूसरे तरह के शोध का वर्णन करते हैं। यह एक ऐसा विज्ञान है जो व्यक्ति के व्यवहार एवं अनुभवों को परिवर्तन करने में निहित होता है। ठीक है, आगे अनुप्रयुक्त समाज मनोविज्ञान। अनुप्रयुक्त समाज मनोवैज्ञानिक दोस्तों, ये मनोविज्ञान था, ये मनोवैज्ञानिक है। मनोविज्ञान तो उसको कहते हैं जिसका भी अध्ययन करना होता है, वो पूरी ब्रांच होती है, मनोवैज्ञानिक करने वाला होता है। अनुप्रयुक्त समाज मनोवैज्ञानिक ऐसे मनोवैज्ञानिक होते हैं जो किसी समाज के मनोसामाजिक समस्याओं का समाधान करने के लिए मनोवैज्ञानिक प्रविधियों का उपयोग करते हैं। यानी कि जो कोई भी समाज की समस्याओं का समाधान करने वाला होता है दोस्तों आदमी, उसी को हम क्या बोलते हैं, मनोवैज्ञानिक बोलते हैं। वो तरह तरह की विधियों का प्रयोग करके मनोवैज्ञानिक समस्याओं का समाधान करता है। मानव विज्ञान, मानव विज्ञान के अंतर्गत समूह की संस्कृति, प्रथा, रीति रिवाज को समझने के साथ साथ समूह में भिन्नताओं का भी अध्ययन किया जाता है। यानी कि मानव विज्ञान क्या करता है, हमारे कल्चर, रीति रिवाज, प्रथाओं का क्या करता है, अध्ययन करता है। अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र में देखो दोस्तों, अर्थशास्त्र में आय व आर्थिक संसाधनों का उपयोग का अध्ययन किया जाता है। भूगोल व्यक्तियों के स्थानों एवं व्यक्तियों के वातावरण के बीच संबंधों का अध्ययन करता है। भाषा विज्ञान, भाषा विज्ञान भाषा एवं भाषा की संरचना का वैज्ञानिक अध्ययन करता है। यह भाषा के रूप, आकार, अर्थ एवं संदर्भ का भी अध्ययन करता है। शारीरिक मनोविज्ञान, शारीरिक मनोविज्ञान शारीरिक एवं मानसिक क्रियाओं का क्या करता है, अध्ययन करता है।